ये है लेंसगो ब्रांड की लेटेस्ट स्मोक मशीन जिसको हम fogmachine भी कहते हैं। और इस मशीन की खास बात यह है कि स्मोक तो क्रिएट करती है ही डेफिनेटली, लेकिन गाइस इसका जो साइज है बहुत ही कॉम्पैक्ट है। इतना कॉम्पैक्ट साइज है कि आपको जो है ये इजीली जो है कहीं पे भी ले जाने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। आप जो है इजीली छोटे से बैग में भी इसको ले जा सकते हैं। तो आज की वीडियो में देखते हैं ये प्रोडक्ट जो है किस तरह से परफॉर्म करता है, क्या क्या इसमें खास बात है। और सबसे पहले फर्स्ट थिंग फर्स्ट ये देखते हैं इन दी बॉक्स हमें क्या क्या कंटेंट देखने को मिलता है। तो बॉक्स ओपन करने के बाद सबसे पहले हमें देखने को मिलता है एक कैरिंग केस जिसके अंदर जो है सारी चीजें हैं इसकी, और मिलता है एक यूजर मैनुअल जिसमें आपको ये बताया जाता है कि कैसे इसको यूज करना है। ये पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है, तभी आप जो है इसको सेफली यूज कर पाएंगे। तो ये है इसका कैरिंग केस, और जैसे हम इसको ओपन करते हैं तो ओपन करने के बाद सबसे पहले हमें जो है देखने को मिलती है एक मशीन जो कि है मेन यूनिट, जिससे जो है स्मोक बाहर निकलेगी। इसको हम डिटेल में बाद में देखेंगे। और मिलते हैं साथ में fogmachine फ्लूइड जो कि छः हैं, तीन जो है इसमें है और तीन जो है इसमें है, ऐसे जो है हमें छः मिलते हैं। और उसके बाद है कुछ accessories जिसकी मदद से हम जो है अलग-अलग तरह की जो है स्मोक क्रिएट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल एक है ये वाला होस पाइप और दूसरा है एक और पाइप, इन दोनों का जो स्मोक है वो अलग होता है। और उसके बाद मिलता है एक रिमोट ताकि आप वायरलेसली इसको जो है यूज कर पाए। और मिलती है एक विंडशील्ड काइंड ऑफ थिंग जो कि इस तरह से दिखती है, लेकिन ये जो है अलग तरीके की जो है स्मोक क्रिएट करते हैं। तीनों को हम यूज करेंगे। फिर मिलती है एक डेटा केबल इसको चार्ज करने के लिए, और मिलता है एक और पाइप। तो ये सारी चीजें हमें जो है इन दी बॉक्स देखने को मिलती है। चलिए गाइस अब ये देखते हैं इस स्मोक मशीन को हम कैसे रेडी कर सकते हैं, कैसे जो है हमने इसके अंदर से स्मोक निकालनी है और कैसे ये जो है फ्लूइड को डालना है। तो इस fogmachine फ्लूइड को कैसे यूज करना है, यहाँ पे जो है सारे स्टेप्स बता रखे हैं कि यहाँ से हमने इसका ढक्कन ओपन करना है और फिर डालना है। तो सबसे पहले मैं जो है फ्लूइड को निकाल लेता हूँ। तो इसके अंदर जो है तीन यूनिट है, एक को निकाल लेते हैं और इस तरह से हमने जो इसको ओपन करना है। ये सील पैक होता है। अब इस लिक्विड को ओपन करने के बाद हमें जो है ओपन करना है इसकी कैप को, और इस तरह से हम रोटेट करके इसको जो है ओपन कर सकते हैं। और इसकी टॉप साइड में हमें जो है ऑरेंज कलर की एक कैप देखने को मिलती है, इसको आपने जो है इस तरह से ओपन करना है। और यहाँ पे अब हमने जो है फ्लूइड को डालना है। तो मेक श्योर आप जब फ्लूइड डाल लेना तो आपने पाँच मिनट तक जो है इसको यूज नहीं करना है, बिल्कुल स्टेबल रखना है स्टैंडिंग पोजीशन में। और ये डालने के बाद आपने जो है फिर इसको यूज करना है। तो इस तरह से गाइज आपने जो है फ्लूइड को इसमें फिल करना है। अभी मैं थोड़ा सा फिल कर देता हूँ क्योंकि मेरे को ज़्यादा यूज नहीं करनी, लेकिन आप जो है अपने अकॉर्डिंग जो है फिल कर सकते हैं। और जैसे आप फिल कर लें, इस ढक्कन को बंद करके इसकी कैप को आपने पाँच मिनट तक इसको जो है इस तरह से रखना है ताकि ये जो है सेटल हो जाए। अब इसको रखे हुए गाइस पाँच मिनट हो गए, इसकी कैप को करते हैं क्लोज और इस तरह से हम जो है इसको रोटेट करके जो है लॉक कर सकते हैं। अब इसमें गाइस वेजिटेबल ऑयल डालने के बाद, यानी जो लिक्विड है उसका नाम है वेजिटेबल ऑयल, जो बिल्कुल जो है इको फ्रेंडली है, मतलब आपको कुछ भी हार्म नहीं करेगा। तो वो डालने के बाद आपने इसको पावर ऑन करना है, ये पावर ऑन करने का बटन है। और जैसे हम इसको जो है डबल टैप करेंगे तो ये जो है ऑन हो जाएगी।
तो इस तरह से हम इसको ऑन कर सकते हैं और as you can see smoke निकलनी शुरू हो गई है। अब मैं इसके आगे जो है इसके कनेक्टर लगा के आपको अलग अलग स्मोक दिखाता हूँ कि किस तरह से स्मोक क्रिएट होती है। तो स्मोक क्रिएट करने के लिए सबसे पहली एक्सेसरी जो है मैं ये यूज़ करने वाला हूँ। इस होस को इस पर जो है इस तरह से कनेक्ट करते हैं और कनेक्ट करने के बाद जो है इस तरह की इसमें से जो है स्मोक निकलती है। एज you can see हम जो है इस तरह की स्मोक इसमें से क्रिएट कर सकते हैं ताकि आप जो है एक प्रेशर वे में जो है स्मोक क्रिएट कर सके। तो इस तरह से जो है ये वाला प्रोडक्ट काम करता है अगर हम इस एक्सेसरी को यूज़ करते हैं। और उसके बाद गाइज अब मैं जो है नेक्स्ट इसकी जो है एक्सेसरी लगाता हूँ जो कि थोड़ी सी डिफरेंट है दिखने में, लेकिन वो जो है अलग तरीके से काम करेगी। और इन सभी एक्सेसरी का फ़ायदा ये होता है जो डेंसिटी होती है फोक की वो जो है डिफरेंट डिफरेंट आती है अगर हम इन एक्सेसरीज को अटैच करते हैं। तो यहाँ से मैंने इसको अटैच कर दिया है और अब मैं अगर इसको ऑन करता हूँ तो इस तरह से गाइस स्मोक हमें दिखाई देती है। अब इसमें जो स्मोक है अलग तरीके से आ रही है। एज you can see मैं आराम से कोई भी प्रोडक्ट शूट करो या फिर कोई भी प्री वेडिंग करो या कुछ भी करो तो जो है इस तरह से स्मोक निकाल सकते हो। और ये जो है बहुत देर तक ठहरती है, एज you can see एकदम से जो है नहीं जाएगी। अगर मैं इसको इस तरह से करूँगा तो जो है स्मोक फेड अवे होएगी, लेकिन काफ़ी देर तक इसकी डेंसिटी जो है वो एयर में रहती है, मतलब टिके रहती है काफ़ी देर तक, जो मेरे को बहुत अच्छी बात लगी। अगर हम कोई भी प्रोडक्ट शूट करते हैं और इसको जो है ऑन करते हैं इस तरह से तो काफ़ी देर तक जो है ये स्मोक क्रिएट करती रहेगी हमारे बेस पर, जल्दी से जो है जाएगी नहीं स्मोक हमारे प्रोडक्ट के आसपास। और गाइस जो डेंसिटी है काफ़ी अच्छी हमें जो है हैवी इसकी देखने को मिलती है। अब नेक्स्ट एक्सेसरी मैं यूज़ करने वाला हूँ ये वाली, तो इसको हमने जो है इस तरह से कनेक्ट करना है। बहुत ही फ्लेक्सिबल ये जो पाइप है और इस तरह से इसको कनेक्ट करके आपने जो है फिर से स्मोक मशीन ऑन करनी है। और ये जो है काम आता है अगर आप डायरेक्शनल स्मोक देना चाहते हैं तो इस तरह से आप जो है अलग अलग जगह पे स्मोक दे सकते हैं। इस तरह से कई बार ऐसी जगह होती है कि हमें जो है दिखानी नहीं होती स्मोक कहाँ से आ रही है, तो आप इस पाइप को जो है इस तरह से पीछे हाइड करके किसी भी सब्जेक्ट के या फिर किसी भी आपके जो भी ऑब्जेक्ट है उसके पीछे या फिर फ्रेम में आप जो है इसको हाइड करके कहीं से भी जो है स्मोक क्रिएट कर सकते हैं। तो इस तरह से काम करता है और इसकी डेंसिटी भी काफ़ी अच्छी है। अगर मैं इसको दोबारा ऑन करूँ तो इस तरह से जो है स्मोक काफ़ी अच्छी जो है डार्क हमें देखने को मिलती है, मतलब जो डेंसिटी है काफ़ी अच्छी है स्मोक की। चलिए गाइज अब करते हैं इस एक्सेसरी को यूज जो इसके साथ कनेक्ट होती है। तो आपने जो है इसको इस तरह से कनेक्ट करना है और फिर आपने जो है यहाँ पे इसको अटैच करना है। अटैच करने के बाद अब जो स्मोक है वो अलग तरीके से निकलेगी, जैसे एक मशाल से निकलती है वैसी थोड़ी थोड़ी जो है आपको यहाँ पे स्मोक देखने को मिलेगी। तो इस तरह से आप जो है बहुत अच्छी स्मोक क्रिएट कर सकते हैं। देखिए गाइस कितनी जो है हैवी स्मोक इसमें से निकल रही है और आप जो है इस तरह से इफेक्ट क्रिएट कर सकते हैं। तो this is how it works. और जब भी आपको लगे स्मोक जो है ज़्यादा हो रही है आप इसको बंद कर सकते हैं और ये जो है स्मोक काफ़ी देर तक ठहरी रहेगी। और अगर आप इसको इनहेल भी कर लेते तो भी आपको जो है हेल्थ इश्यूज नहीं होने वाले, मतलब जो है ये बिल्कुल इको फ्रेंडली, क्योंकि जो है इसके अंदर वेजिटेबल ऑयल डला हुआ है। इसके अलावा अगर इस बात करें चार्जिंग की, तो ये जो स्मोक मशीन है ये जो है टाइप सी चार्जिंग सपोर्ट करती है, जिसमें आप पाँच वोल्ट दो एम्पेयर का जो है इसमें चार्जर लगा सकते हैं। इसके अलावा गाइस अगर आप वायरलेसली जो है इसको यूज़ करना चाहते हैं तो आपको जो है अलग से, जैसे कि मैंने आपको अनबॉक्सिंग में दिखाया था, हमें जो है रिमोट देखने को मिलता है। और जैसे ही आप जो है इसको इस तरह से डबल प्रेस करेंगे ये जो है ऑन हो जाएगी और वापस से आप जो है इसको डबल प्रेस करके जो है ऑफ भी कर सकते हैं। तो इस तरह से जो है ये वायरलेसली काम भी करती है। तो ओवरऑल गाइज अगर आप एक ऐसी स्मोक मशीन चाहते हैं जो कॉम्पैक्ट हो साइज में और बहुत अच्छी स्मोक क्रिएट करे, तो ये जो है प्रोडक्ट बहुत ही आपको जो है बेस्ट लगने वाला है। आप इस प्रोडक्ट को कंसिडर कर सकते हैं। एंड गाइज इस प्रोडक्ट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Stay tuned until next video.